नेक्स्ट है आधुनिक और समकालीन इतिहास को प्रभावित करने वाले कारक। क्या ऐसे महत्वपूर्ण कारक है जिसने समकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास को प्रभावित किया है? सबसे पहले है पुनर्जागरण। पुनर्जागरण विशेष रूप से सोलहवीं शताब्दी में यूरोप में प्रारंभ हुआ था और पुनर्जागरण के कारण ही जो रूढ़िवादी और प्रतिक्रियावादी विचारधाराएं थी उनका खंडन किया गया। खुले विचारों को वैज्ञानिक तकनीकी के आधार पर और वैज्ञानिक जो मान्यताएं हैं उनको स्वीकार करने के आधार पर यूनान है, रोम है और यूरोप के विभिन्न देशों में शिक्षा, विज्ञान और ज्ञान का जो है प्रचार प्रसार हुआ था। ये एक महत्वपूर्ण एक पीरियड था, रेनेसां जिसको आप कहते हैं, जिसने कि समकालीन इतिहास को बहुत अधिक रूप में प्रभावित किया था। ये पुनर्जागरण का काल ही था जिसमें है अरस्तु है, सुकरात है, प्लेटो है जैसे साहित्यकार और दार्शनिक थे जिन्होंने नवीन विचारों को प्रतिपादित किया। कला का, ललित कलाओं का, संगीत कलाओं का जो है वो विकास हुआ और विश्व पटल पर जो है वो इतिहास की जो मानसिकता है उसको बदलने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। दूसरा है धर्म सुधार, जिसे रिफॉर्मेशन कहते हैं। चूंकि कैथोलिक चर्च का प्रभाव यूरोप के अंदर सबसे अधिक था और कैथोलिक चर्च में भी विभिन्न प्रकार की बुराइयां पनप चुकी थी, लेकिन सोलहवीं शताब्दी के पश्चात कैथोलिक चर्च की बुराइयों का विरोध करना प्रारंभ किया जा चुका था। एक नई व्यवस्था, जो नया मत उदय हुआ जिसको प्रोटेस्टेंट कहा गया और बाद में प्रोटेस्टेंट चर्च को स्वीकार किया गया, जिसने कि जो कैथोलिक की रूढ़िवादी व्यवस्था है उसका खंडन किया। जहां फ्रांस, इटली, स्पेन, ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण जर्मनी थे वो कैथोलिक चर्च को मानने वाले थे। दूसरी तरफ इंग्लैंड है, स्कॉटलैंड है, स्वीडन है, डेनमार्क है और उत्तरी जर्मनी थे जो कि प्रोटेस्टेंट चर्च के पक्ष में थे। तीस वर्षों तक इनके मध्य में संघर्ष चलता रहा, जिसे कि यूरोप के इतिहास में थर्टी इयर्स वॉर के नाम से जाना जाता है। और अंततः जो धर्म सुधार है वो कैथोलिक में भी प्रारंभ किए गए और साथ में प्रोटेस्टेंट मत को भी स्वीकार किया गया था। ये भी समकालीन इतिहास की एक ऐसी महत्वपूर्ण घटना है जिसने कि इसे प्रभावित किया। नेक्स्ट है नवीन खोजें, जो न्यू जियोग्राफिक जो डिस्कवरीज हुई हैं। ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज में अगर हम बात करें, कोलंबस ने चौदह सौ बानवे में अमेरिका की खोज की और चौदह सौ सतानवे में जॉन कैवेट ने न्यू फाउंडलैंड स्थापित जो है वो उसकी खोज की। चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डी गामा ने भारत की खोज की आशा अंतरीफ के रास्ते से, केप ऑफ गुड होप जिसको आप कहते हैं। और मैगेलन ने पंद्रह सौ उन्नीस से पंद्रह सौ बाईस के मध्य विशेष करके समुद्री रास्ते से संपूर्ण विश्व का जो है वो परिक्रमा की थी, भ्रमण किया था। 1777 से सॉरी 1577 से 1580 के मध्य जो इंग्लिश ट्रेवलर थे फ्रांसिस ड्रेक, उसने भी समुद्री रास्ते से संपूर्ण विश्व की परिक्रमा पूरी की थी। ये महत्वपूर्ण खोजें थी जिसके कारण जो विश्व के अलग अलग महाद्वीप हैं, अलग अलग जो राष्ट्र हैं, देश हैं, वो एक दूसरे के करीब आए थे। व्यापार, वाणिज्य, संस्कृति, विज्ञान, औद्योगिकरण, इसका आदान प्रदान जो है वो संभव हो पाया था। नेक्स्ट है राष्ट्रवाद। चूंकि यूरोप के अंदर और यूरोप से बाहर जो न्यू स्टेट्स है उनका इमरजेंस हो चुका था और वो न्यू स्टेट विशेष करके एक राष्ट्रवाद की जो फिलॉसफी है, जो दर्शन है, उसको लेकर के चल रहे थे और कुछ ऐसे एब्सोल्यूट मोनार्कीज भी स्थापित किए जा चुके थे जिसके कारण यहाँ पर जो समकालीन इतिहास है उसको प्रभावित किया। उन्होंने अपने राष्ट्र, अपना देश, अपनी संस्कृति उसको विकसित, उसको प्रसारित करने का प्रयास किया। अर्थात नए प्रकार का जो संघर्ष है यूरोप के अंदर, एशिया के अंदर, अमेरिका के अंदर, लैटिन अमेरिका के अंदर, अफ्रीका के अंदर प्रारंभ हुआ और इसने भी आधुनिक इतिहास और समकालीन इतिहास को प्रभावित किया था। जैसे कि अरब राष्ट्रवाद का नाम आप सुनते आ रहे हैं, इन्हें जो है तुर्क युवा आंदोलन के विषय में हमने सुना और इसके साथ साथ जो भारत में राष्ट्रवाद पनपा या अमेरिका में जो स्वतंत्रता आंदोलन हुआ वो राष्ट्रवाद के कारण ही संभव हो पाया था। नेक्स्ट है वाणिज्य, मर्केंटाइलिज्म जिसको आप कहते हैं। वाणिज्य भी एक महत्वपूर्ण घटना थी आधुनिक इतिहास और समकालीन इतिहास में। चूंकि समुद्री मार्गों की खोज हो चुकी थी और जो भौगोलिक विषमता है उसके ऊपर विजय प्राप्त की जा चुकी थी समुद्री जहाज़ों की खोज करके, दिशा सूचक की खोज करके, विज्ञान की विकसित होने के कारण, इसलिए व्यापार और वाणिज्य शीघ्रता से एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक पहुंचना प्रारंभ हुआ। व्यापार और वाणिज्य के कारण जो देशों की समृद्धता हुई और देशों में जो संस्कृति का विकास हुआ, साहित्य का विकास हुआ, शिक्षा का विकास हुआ, स्वास्थ्य सेवाओं का विकास हुआ और इसके साथ साथ आर्थिक विकास जो है विभिन्न क्षेत्र में हुआ, उसके कारण भी समकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास प्रभावित हुआ। नेक्स्ट है इंग्लैंड में जो शानदार क्रांति हुई थी, जो ग्लोरियस रेवोल्यूशन ऑफ इंग्लैंड की कहा जाता है। चूँकि इंग्लैंड में पार्लियामेंट के मध्य और राजतंत्र के मध्य संघर्ष चला हुआ था और उस संघर्ष के कारण ही 1642 से सोलह के मध्य जो है वो गृह युद्ध इंग्लैंड के अंदर चल रहा था। अंततः जो इंग्लैंड की पार्लियामेंट है उसकी जीत हुई और उस जीत के कारण जो डिवाइन राइट ऑफ किंग्स थे उन राइट्स को समाप्त कर दिया गया था। इसलिए इंग्लैंड के अंदर जो है पार्लियामेंट्री व्यवस्था स्थापित की जा चुकी थी सत्रहवीं शताब्दी में। इसे इंग्लैंड की शानदार क्रांति माना जाता है, अर्थात एक राजवंशों के लिए एक संदेश था, अर्थात आधुनिक इतिहास और समकालीन इतिहास को प्रभावित करने वाली एक महत्वपूर्ण घटना थी। नेक्स्ट है अमेरिका की स्वतंत्रता। 1776 से सत्रह के मध्य में जो अमेरिका की स्वतंत्रता का संघर्ष चला हुआ था और अंततः सत्रह में अमेरिका को उसमें सफलता भी प्राप्त हुई थी। अमेरिका के इंडिपेंडेंस से जहां की अंग्रेजों की तेरह बस्तियों को पराजय का सामना करना पड़ा था, अर्थात जिसे एक विश्व शक्ति के रूप में इंग्लैंड को माना जाता था उसको पराजित होना पड़ा था। तो अमेरिका की स्वतंत्रता का भी एक संपूर्ण विश्व में संदेश गया जिसने कि समकालीन और आधुनिक इतिहास को अवश्य प्रभावित किया था। फ्रांस की क्रांति के संदर्भ में रैमसे म्यूर का मत है कि ये एक वर्ल्ड रेवोल्यूशन थी जो 1789 में हुई थी। इसमें फ्रेटर्निटी, इक्वलिटी, लिबर्टी, ये जो तीन महत्वपूर्ण नारे थे उस नारे ने विश्व की तस्वीर को ही बदल दिया था। अर्थात अब जो डेमोक्रेटिक सेटअप है उसको स्थापित करने के लिए विभिन्न देशों में, महाद्वीपों में और विभिन्न जो राज्य थे उनमें क्रांति की आगाज होना संभव था। ये एक ऐसी क्रांति थी जिसने समकालीन इतिहास को और आधुनिक इतिहास को अत्यधिक प्रभावित किया था। औद्योगिक क्रांति जो वो नेक्स्ट महत्वपूर्ण पॉइंट था। औद्योगिक क्रांति की अगर हम बात करें तो इसमें यूरोप में औद्योगिकरण 18वीं शताब्दी में प्रारंभ हो चुका था। यूरोप के विभिन्न देशों में भी औद्योगिकरण भिन्न भिन्न काल में प्रारंभ हुआ। जहां इंग्लैंड से शुरू हुआ औद्योगिकरण इटली, जर्मनी, फ्रांस, पुर्तगाल, स्पेन आदि देशों में पहुंचा। उस औद्योगिक क्रांति से बाद में अमेरिका, लैटिन अमेरिका और एशिया, अफ्रीका के महाद्वीपों में भी औद्योगिक क्रांति होनी प्रारंभ हुई थी। इस औद्योगिक क्रांति के कारण मानव सामाजिक जीवन में, आर्थिक जीवन में आमूलचूल परिवर्तन हुए थे और उन आमूलचूल परिवर्तन के कारण जब वो समकालीन इतिहास और आधुनिक इतिहास में भी जब वो परिवर्तन होना स्वाभाविक था, अर्थात इसे प्रभावित होना भी स्वाभाविक था। समाजवाद का जो उदय है वो अगला महत्वपूर्ण कारण है।
कैपिटलिज्म और इंडस्ट्रियलाइजेशन ने अधिक से अधिक लाभ प्राप्त करने के उद्देश्य से मजदूरों का शोषण करना प्रारंभ किया था। अर्थात एक नई व्यवस्था जिसके जो जिसके जो महत्वपूर्ण विचारक हैं वो कार्ल मार्क्स रहे। कार्ल मार्क्स ने सोशल कॉन्ट्रैक्ट नामक जब वो विशेष करके ऐसी व्यवस्था यहाँ पर तिरस्कृत की, जिसके कारण उन्होंने कहा कि जो पूंजी प्राप्त करने वाले लोग हैं वो मजदूरों को उस लाभ में हिस्सा नहीं देते हैं, जबकि वास्तविक उत्पादन में और वास्तविक लाभ अर्जित करने में सबसे बड़ा योगदान श्रमिकों का रहता है। इसलिए समाजवाद का जो दर्शन है वो संपूर्ण विश्व में फैलता चला गया। उसने भी समकालीन इतिहास को जो है वो प्रभावित किया था। दास कैपिटल जो सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक कार्ल मार्क्स की है, उसने समाजवाद को जो है वो प्रचारित किया। नेक्स्ट है गठबंधन का आगमन। अब इंडस्ट्रियलाइजेशन हो चुका था, कैपिटलिज्म जो है वो विशेष रूप से अस्तित्व में आ चुका था और औद्योगिकरण जो है वो यहाँ पर पनप चुका था। अब यूरोप के अंदर लाभ के उद्देश्य से, व्यापार वाणिज्य के उद्देश्य से और आंतरिक सुरक्षा के उद्देश्य से बाह्य आक्रमण के मद्देनजर रखते हुए गठबंधन का जो युग है वो प्रारंभ हुआ था। सबसे पहले 1879 में पर्शिया और ऑस्ट्रिया के मध्य में डुअल अलायंस जिसको आप कहते हैं उस वह अस्तित्व में आया। अठारह में इटली उनके साथ सम्मिलित हुआ और ट्रिपल अलायंस उसे जो है वो एक गठबंधन यूरोप के अंदर आगमन में आग, उसका आगमन हुआ। दूसरी तरफ जो अठारह सौ चौरानवे में फ्रांस और रशिया के मध्य में गठबंधन हो चुका था और 1907 में इंग्लैंड ने जब इस गठबंधन को जो है वो जोड़ा या इंग्लैंड उसमें सम्मिलित हुआ तो ट्रिपल एंटेंट के नाम से जो है विख्यात हुआ था। ये परस्पर संशय के कारण था, परस्पर आक्रमण का भय था, जिसके कारण यूरोप में कई गठबंधन जो है वो अस्तित्व में आ चुके थे। और समकालीन इतिहास की भी अगर हम बात करें तो 1945 के पश्चात जो है यहाँ पर कोल्ड वॉर जो शुरू हुआ था, जिसमें कि रशिया और यूरोप अमेरिका के नेतृत्व में अलग अलग गुटबंध गुटबंदी प्रारंभ हो चुकी थी। नाटो है, सीटो है, सेंटो है, इस प्रकार के सैनिक गठबंधन उनका आगमन हो चुका था। इन्होंने भी आधुनिक इतिहास और समकालीन इतिहास को प्रभावित किया। नेक्स्ट है रेस फॉर आर्म्स या शस्त्रों की होड़। चूंकि परस्पर जो है वो प्रतिस्पर्धा का युग प्रारंभ हो चुका था, साम्राज्यवाद का युग प्रारंभ हो चुका था, वाणिज्यवाद व्यापारवाद का युग युग प्रारंभ हो चुका था और पूंजीवादी व्यवस्था अधिक से अधिक लाभ कमाना चाहती थी, अधिक से अधिक अपनी व्यवस्था को सुरक्षित करना चाहती थी, इसलिए शस्त्रों की होड़ प्रत्येक देश में बढ़ चुकी थी। यूरोप के अंदर विभिन्न देश अपने बजट का अधिकांश भाग जो है वो शस्त्रों को प्राप्त करने में, निर्मित करने में जो वो खर्च कर देते थे। इसके कारण भी जो समकालीन इतिहास है, आधुनिक इतिहास है, इसमें आप देख चुके हैं कि प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, ये ऐसे विनाशक जो परिणाम थे जो कि शस्त्रों की होड़ के कारण ही जो है पनपे थे। नेक्स्ट है सैनिकवाद, मिलिट्रिज्म। ये भी एक महत्वपूर्ण कारक था जिसने कि आधुनिक इतिहास और समकालीन इतिहास को प्रभावित किया था। क्योंकि अपनी सीमा को सुरक्षा देने के लिए और साम्राज्य विस्तार करने के उद्देश्य से, अपने व्यापार और वाणिज्य को सुरक्षित करने के उद्देश्य से सैनिक जो प्रशिक्षण है उसको कई देशों ने अनिवार्य किया था। साथ में अपने यूरोप में प्रभाव स्थापित करने के लिए इंग्लैंड ने, फ्रांस ने, जर्मनी ने जो वो नेवल पावर को बढ़ा दिया था, सैनिकवाद को महत्वपूर्ण प्राथमिकता प्रदान की थी। इसके कारण भी सैनिकवाद पनपता चला गया और ये सैनिकवाद का ही परिणाम था कि जो प्रथम और द्वितीय विश्व युद्ध हुए उनमें विश्व रूप से उन्होंने सक्रिय रूप से भाग लिया था और विश्व में विध्वंसक परिणाम इसके सामने आए थे। लास्ट है आर्थिक साम्राज्यवाद, जिसे आप कहते हैं इकोनॉमिक इंपीरियलिज्म। ये एक नई व्यवस्था थी। यूरोप के अधिकांश देश समृद्ध हो चुके थे, अमेरिका और लैटिन अमेरिका के भी कई देश समृद्ध हो चुके थे और अब वो नई व्यवस्था अपनी उत्पाद के लिए चाहते थे। इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण यूरोप में उत्पादन तो अधिक हो चुका था, लेकिन उसकी उपभोक्ता जो है वो कम थे, जनसंख्या यूरोप के अंदर काफ़ी कम थी, इसलिए वो अफ्रीका के अंदर, एशिया के अंदर ऐसे नए उपनिवेश स्थापित करना चाहते थे जिनके ऊपर उनका इकोनॉमिक कंट्रोल हो, आर्थिक जो है नियंत्रण हो। इस प्रकार की जो उपनिवेशों के लिए होड़ है, जर्मनी, इंग्लैंड, फ्रांस, पुर्तगाल, स्पेन और बाद में अमेरिका जैसे देशों ने प्रारंभ की थी। यूरोप से बाहर एशिया और अफ्रीका जो है नव आर्थिक साम्राज्यवाद के अखाड़े बन चुके थे। इसने भी आधुनिक और समकालीन इतिहास को प्रभावित प्रभावित किया था। लास्ट में जो आपके लिए असाइनमेंट्स हैं वो मैंने आपको यहाँ दी हैं। Explain the factors that influence the modern and contemporary history. Factors यही हैं जो मैं ऊपर आपको उल्लेखित कर चुका हूँ। इन फैक्टर्स को आपने एक्सप्लेन करना है छः छः सात सात लाइन में और मुझे ग्रुप में आज पोस्ट करना है। This is your work for the day. Have a good time and a have a nice day.